Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 20 अक्टूबर 2023 और 20 अक्टूबर 2023 से रिलेटेड current affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी current affairs में बेहतर होने वाली है। ठीक है दोस्तों, चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में पीएम गति शक्ति के 2 वर्ष पूरे होने के अवसर पर नई दिल्ली में किसके द्वारा पीएम गति शक्ति का सार संग्रह जारी किया गया? Recently on the occasion of completion of 2 years of PM Gati Shakti by whom was the compendium of PM Gati Shakti released in New Delhi? First option है द्रौपदी मुर्मू, सेकंड ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, थर्ड ऑप्शन है पीयूष गोयल, फोर्थ ऑप्शन है राजनाथ सिंह। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number C Piyush Goyal. ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री श्री पीयूष गोयल द्वारा पीएम गति शक्ति के 2 वर्ष पूरे होने के अवसर पर नई दिल्ली में पीएम गति शक्ति का सार संग्रह जारी किया गया है। इस सार संग्रह में देश भर में पीएम गति शक्ति को अपनाने और इसके लाभों को दर्शाने वाले कुछ सर्वोत्तम उपयोग के मामले शामिल हैं। पिछले 2 वर्षों में पीएम गति शक्ति ने 7000 किलोमीटर से अधिक एक्सप्रेसवे की योजना बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। पीएम गति शक्ति कार्यक्रम 13 अक्टूबर 2021 को लॉन्च किया गया था। इसे समन्वित योजना के लिए एक तंत्र को सक्षम करने की दृष्टि से लॉन्च किया गया था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में मणिपुर हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been recently appointed as the Chief Justice of Manipur High Court? First option है जस्टिस रवि शर्मा, सेकंड ऑप्शन है जस्टिस सिद्धार्थ मृदुल, थर्ड ऑप्शन है justice M M Srivastava, fourth option है जस्टिस ऑगस्टिन जॉर्ज मसीह। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B justice Siddharth Mridul. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। दिल्ली हाई कोर्ट के न्यायाधीश जस्टिस सिद्धार्थ मृदुल की मणिपुरी हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने जुलाई में जस्टिस मृदुल की मणिपुर हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति की सिफारिश की थी। जस्टिस सिद्धार्थ मृदुल को 13 मार्च 2008 को दिल्ली हाई कोर्ट का जज नियुक्त किया गया था, जहां वे वरिष्ठतम न्यायाधीश के रूप में कार्य कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में Banking निर्देशों का अनुपालन नहीं करने पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किस बैंक पर एक करोड़ का जुर्माना लगाया है? Recently Reserve Bank of India has imposed a fine of rate one crore on which bank for not complying with banking instructions. First option है यस बैंक, सेकेंड ऑप्शन है H D F C bank, third option है bank of India, fourth option है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number D Union Bank of India. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया पर Banking निर्देशों का अनुपालन नहीं करने के कारण रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक करोड़ का जुर्माना लगाया है। आरबीआई की प्रेस विज्ञप्ति में यह भी रेखांकित किया गया है कि बैंक ने कुछ परियोजनाओं के लिए आवंटित बजटीय संसाधनों के बदले या स्थानापन्न करने के लिए एक निगम को सावधि ऋण स्वीकृत किया था। साथ ही परियोजनाओं की व्यवहार्यता और बैंक योग्यता का मूल्यांकन किए बिना भी राशि स्वीकृत की गई थी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा गरीबी उन्मूलन योजना अरुणोदय 2.0 शुरू की गई है? Which state government has recently launched the poverty alleviation scheme Orunodoi 2.0? First option है असम, सेकेंड ऑप्शन है सिक्किम, थर्ड ऑप्शन है त्रिपुरा, फोर्थ ऑप्शन है मिजोरम। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A Assam. Assam राज्य सरकार द्वारा गरीबी उन्मूलन योजना अरुणोदय 2.0 शुरू की गई है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। असम राज्य सरकार द्वारा गरीबी उन्मूलन योजना अरुणोदय 2.0 शुरू की गई है। नई योजना अतिरिक्त लाभार्थियों को अरुणोदय कार्ड के वितरण के साथ शुरू की गई थी, जो समाज के वंचित वर्गों को सशक्त बनाने में एक महत्वपूर्ण कदम है। अरुणोदय 2.0 का मुख्य लक्ष्य गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम की पहुंच का विस्तार करना है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में भारतीय नवीकरणीय ऊर्जा विकास एजेंसी लिमिटेड IREDA में वित्त निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been recently appointed as the finance director in Indian Renewable Energy Development Agency Limited? First option है अजय यादव, सेकंड ऑप्शन है बी के मोहंती, थर्ड ऑप्शन है राकेश जोशी, फोर्थ ऑप्शन है पदम लाल नेगी। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B, B K Mohanty. चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को अब पढ़ लेते हैं। बी के मोहंती को भारतीय नवीकरणीय ऊर्जा विकास एजेंसी लिमिटेड में वित्त निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है। डॉक्टर विजय कुमार मोहंती को कार्यभार ग्रहण करने की तारीख से पाँच साल की अवधि के लिए या अगले आदेश तक जो भी पहले हो इस पद पर नियुक्त किया गया है। और IREDA का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? नई दिल्ली में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में किस देश के लोगों ने मूल निवासियों को संवैधानिक मान्यता देने के जनमत संग्रह को अस्वीकार कर दिया है? Recently the people of which country have rejected the referendum to give constitutional recognition to the indigenous people. First option है फ्रांस, सेकंड है जर्मनी, थर्ड ऑप्शन है ऑस्ट्रिया, फोर्थ ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया। बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी ऑस्ट्रेलिया। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ेंगे। ऑस्ट्रेलिया के लोगों ने मूल निवासियों को संवैधानिक मान्यता देने के जनमत संग्रह को अस्वीकार कर दिया है। इस ऐतिहासिक जनमत संग्रह में 60% से अधिक ऑस्ट्रेलियाई लोगों ने नहीं के पक्ष में मतदान किया है। यह जनमत संग्रह संविधान में बदलाव करने और ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों को संविधान में मान्यता देने के लिए आयोजित किया गया था। मूल निवासी ऑस्ट्रेलिया की आबादी का लगभग 3.8% है। मूल निवासी इस क्षेत्र में पैंसठ हजार से अधिक वर्षों से रह रहे हैं, लेकिन संविधान में उनका उल्लेख नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा किस तारीख को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस घोषित किया गया है? Which date has recently been declared as National Space Day by the central government? First option है 28 जुलाई को, सेकंड ऑप्शन है 10 अगस्त को, थर्ड ऑप्शन है 23 अगस्त को, फोर्थ ऑप्शन है 28 अगस्त को। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी 23 अगस्त को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। चंद्रयान थ्री की मिशन की सफलता के उपलक्ष्य में केंद्र सरकार द्वारा 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस घोषित किया गया है। चंद्रयान थ्री मिशन विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर के साथ चंद्रमा की सतह पर उतरा था। इस चंद्रयान थ्री मिशन के साथ ही भारत चंद्रमा की सतह के दक्षिणी ध्रुव के पास उतरने वाला पहला देश बन गया है। ठीक है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स एग्जाम के नजरिए से। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा प्रोजेक्ट नीलगिरी तहर लॉन्च किया गया है? Project Nilgiri Tahr has been launched by which state government recently? First option है केरल, सेकंड ऑप्शन है तमिलनाडु, थर्ड ऑप्शन है कर्नाटक, फोर्थ ऑप्शन है मध्य प्रदेश। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number B Tamil Nadu. Tamil Nadu राज्य सरकार द्वारा प्रोजेक्ट नीलगिरी तहर लॉन्च किया गया है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन द्वारा प्रोजेक्ट नीलगिरी तहर लॉन्च किया गया है तथा साथ ही नीलगिरी तहर के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए स्कूली छात्रों को किताबें भी वितरित की गई हैं। नीलगिरी तहर की आबादी वितरण और पारिस्थितिकी की बेहतर समझ और नीलगिरी तहर को उनके ऐतिहासिक आवासों में फिर से लाने के लिए रुपए पच्चीस करोड़ के परिव्यय के साथ यह परियोजना शुरू की गई है। इसके माध्यम से नीलगिरी तहर प्रजाति के बारे में जागरूकता बढ़ाने और चयनित स्थलों पर पर्यावरण पर्यटन गतिविधियों को विकसित करने में भी मदद मिलेगी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में F I D E world junior rapid शतरंज चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? Who has recently won the title of FIDE World Junior Rapid Chess Championship 2023? First option है डी गुकेश, सेकेंड ऑप्शन है गिरीश कौशिक, थर्ड ऑप्शन है आर प्रज्ञानंद, फोर्थ ऑप्शन है रौनक सावधानी। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D Raunak Sadhwani ji को F I D E world junior rapid शतरंज चैंपियनशिप 2023 का खिताब दिया गया है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। रौनक सावधानी ने F I D E world junior rapid शतरंज चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है। रौनक सावधानी ने आठ राउंड जीते और दो हार कर आठ दशमलव पाँच अंक अर्जित किए हैं और विश्व जूनियर रैपिड चैंपियनशिप बने हैं। रौनक साधवानी महाराष्ट्र के सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, प्रतिवर्ष विश्व छात्र दिवस कब मनाया जाता है? When is world student day celebrated every year? First option है पंद्रह अक्टूबर को, सेकेंड ऑप्शन है सोलह अक्टूबर को, थर्ड ऑप्शन है सत्रह अक्टूबर को और फोर्थ ऑप्शन है अठारह अक्टूबर को। जल्दी से बताइएगा दोस्तों प्रतिवर्ष विश्व छात्र दिवस कब मनाया जाता है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, पंद्रह अक्टूबर को प्रतिवर्ष विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारत में प्रतिवर्ष पंद्रह अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है। भारत में छात्र दिवस डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। विश्व छात्र दिवस 2023 की थीम भविष्य को सशक्त बनाना सभी के लिए शिक्षा है। क्या है दोस्तों? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इस बार की जो थीम रखी गई है वह है हमारी भविष्य को सशक्त बनाना सभी के लिए शिक्षा। आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और क्लास बहुत हेल्पफुल भी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, mansistudychannel। Thank you दोस्तों।